संस्थापक महर्षि दयानन्द सरस्वती जी के जन्म की द्विशताब्दी के पवित्र अवसर पर महर्षि जी की स्मरण वंदना करता हूं। आज इस अवसर पर पधारे हुए राष्ट्रपति महोदया का गुजरात में हृदय से स्वागत करता हूं। गत वर्ष फरवरी में ही विश्व नेता और हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र भाई मोदी ने नयन दयानंद जी की बसोवीं जन्म जयंती पर ज्ञान ज्योति पर्व का प्रारंभ नई दिल्ली से कराया था। तब से देश भर में महर्षि जी की वंदना का महोत्सव चल रहा है। आज का यह आयोजन उस वंदना महोत्सव का शिखर है। देश और दुनिया भर के आर्य समाजी परिवार गुजरात में आज इस महोत्सव में सहभागी हो रहे हैं। गुजरात ऐसी पुण्यशाली भूमि है कि पौराणिक और प्राचीन काल से ही युग पुरुष महान व्यक्तियों का अनुसंधान इस भूमि के साथ जुड़ा हुआ है। द्वापर युग में भगवान श्री कृष्ण के देहोत्सर्ग स्थान भालका तीर्थ क्षेत्र का युग में, त्रेता युग में भगवान श्री रामचंद्र जी के वनवास भ्रमण के दंडकारण्य डांग प्रदेश का उल्लेख पुराणों में है। आधुनिक युग में tankara की भूमि, जहां महर्षि दयानन्द सरस्वती जी तथा गांधी जी के आध्यात्मिक गुरु श्रीमद राम श्रीमद रामचंद्र जी का जन्मस्थल वावणिया भी गुजरात में है। स्वामी विवेकानंद ने शिकागो धर्म परिषद में जाने से पहले इस भूमि का विचरण किया है। यशस्वी प्रधानमंत्री और विश्व नेता नरेंद्र भाई मोदी भी इसी गुर्जरधरा का संतान है। Swami Dayanand जी का आदर्श था कि भारत उसके प्राचीन मूल धर्म को फिर से प्राप्त करे, प्राचीन परंपराओं को पुनर्जीवित करे और फिर से एक बार समग्र दुनिया के लिए विश्व गुरु की भूमिका निभाए। आज आदरणीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में भारत अपनी प्राचीन समृद्धि फिर से प्राप्त कर रहा है और महर्षि जी के आदर्शों को साकार कर रहा है। प्रधानमंत्री जी की प्रेरणा से उनके नेतृत्व और दिशा दर्शन में समस्त भारत में सांस्कृतिक धरोहर और आध्यात्मिक चेतना से जुड़े स्थानों को पुनर्स्थान का एक नया अध्याय शुरू हुआ है। अयोध्या में प्रभु श्री राम की प्राण प्रतिष्ठा का भव्य उत्सव भारत में हुए शुरू हुए सांस्कृतिक नवजागरण का माइलस्टोन है।
भारतीय संस्कृति के नवजागरण का यह युग महर्षि द्वारा संयोगे हुए सपनों के पूरे होते देखने का ये युग है। आज से दो शताब्दी पहले जब महर्षि dayanand जी का जन्म हुआ, तब भारत सदियों की गुलामी सहन करते हुए चुनौतियों का पूर्ण समय से गुजर रहा था। भारत की धर्म, सांस्कृतिक मूल्यों और आदर्शों को नष्ट करने की सुनियोजित प्रयासों हो रहे थे। ऐसी स्थिति में महर्षि जी ने चुनौतियों का सामना करते हुए समाज में वैदिक संदेश को पुनर्जीवित करके देश में आशा की नई किरण जगाई थी। Swami Dayanand जी ने अनेक स्वतंत्रता सेनानी ने देशभक्ति की ज्योति प्रज्वलित की थी। महर्षि भारत के लिए जो परिवर्तनकारी विचार लेकर आए, उन विचारों को उन्होंने व्यवस्था के साथ भी जोड़ा और अनेक महत्वपूर्ण संस्थाओं का निर्माण किया। ऐसी संस्थाएं दशकों से विभिन्न क्षेत्रों में लोक कल्याण की प्रभावशाली प्रवृत्ति कर रही है। स्वामी जी द्वारा रोपे गए बीज से जो वटवृक्ष खड़ा हुआ है, उसकी शीतलता का अनुभव आज समग्र मानव जाति कर रहा है। स्वामी जी की ऐसी शीतलता और राष्ट्र चेतना तथा सांस्कृतिक गौरव की अनुभूति करने के लिए देश भर के अनेक लोग स्वामी जी के जन्मस्थल tankara की इस भूमि पर आते हैं। tankara आने वाले दर्शनार्थियों के लिए जरूरी सु-, सुविधा प्राप्त कराने से जुड़े कार्य प्रगति पर है। राज्य सरकार ने महर्षि दयानन्द सरस्वती ट्रस्ट को राजकोट मोरबी हाईवे पर जमीन भी आवंटित की है। आज इस अवसर पर यहाँ एकत्रित हुए tankara के नगर के नवनिर्मित एक ओवरब्रिज का नाम महर्षि दयानन्द सरस्वती देने का राज्य सरकार ने निश्चय किया है। और जब ये tankara की एक नगर पालिका के लिए भी यहाँ से हमारे एमपी और एमएलए का सुलझाव आया है, हम उसको भी टेक्निकली देख के उसको विचार करके हम नगर पालिका भी यहाँ बना देंगे। दयानन्द सरस्वती जी ने समाज की कुप्रथाओं दूर कर लोगों को सच्चा मार्ग दिखाते हुए जन कल्याण का अमृत फैलाया था। आज आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र भाई मोदी के नेतृत्व में ऐसा ही जन कल्याण का अमृत विभिन्न कल्याणकारी योजनाओं से लोगों तक पहुंच रहा है। गरीब, वंचित, अंत्योदय की सेवा का यज्ञ समग्र देश में चल रहा है। महर्षि जी ने नारी शक्ति की शिक्षा का अभियान उस समय चलाया था। आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने भी कन्या शिक्षण, महिला सशक्तिकरण और नारी शक्ति के उत्कर्ष को अग्रता दी है। गुजरात में हम प्रधानमंत्री जी के ही पद चिन्हों पर चलते हुए बेटियों के स्वास्थ्य, पोषण और शिक्षा के लिए दो नई योजनाएं इस वर्ष के बजट में लाए हैं। आज सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास मंत्र के साथ जरूरतमंद लोगों तक आवास, स्वास्थ्य, आहार आदि सुविधा पहुंचे हैं और विकास की अमृत काल का उदय हुआ है। Swami Dayanand सरस्वती ने आह्वान किया था कि वेद परंपरा की ओर वापस लौटे। आज प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में देश अपनी प्राचीन परंपराओं को का गौरव करते हुए विकसित भारत एट 2047 के निर्माण के लिए प्रतिबद्ध है। श्री नरेंद्र भाई के दिशा दर्शन में देश का यह अमृतकाल विकास के साथ साथ सांस्कृतिक नवजागरण का भी स्वर्णिम काल बने, इस प्रार्थना के साथ फिर से एक बार महर्षि जी को वंदन करते अपनी वाणी को विराम देता हूँ। भारत माता की जय, वंदे मातरम, जय जय गरवी गुजरात।